जोखिम उठा करके सत्ता त्यागना जो है बड़ा कठिन होता है। कोई कदम उठाएंगे तो हमने ये कहा कि अगर इस तरह का कोई कदम वो उठाते हैं तो हम इनका स्वागत करेंगे। अगर नीतीश कुमार कोई कदम उठाते हैं तो हम क्या भाजपा के साथ जा कर के नीतीश कुमार को के छाती पर चढ़ेंगे? भाजपा ने नीतीश कुमार से अपना पुराना हिसाब किताब चुकाना शुरू कर दिया। भारतीय जनता पार्टी की जो साजिश थी उसका पर्दा ये अरुणाचल प्रदेश की घटना से उठ रहा है। आपको एकदम औकात में ले आने के बाद अब आपको जलील करना शुरू किया। अब नीतीश कुमार जो है इसी तरह से अपमानित होकर के, जलील होकर के कुर्सी पर चिपके रहेंगे।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में आखिर क्यों JDU के विधायकों को BJP में शामिल कराया गया? क्या रिश्ते BJP के साथ JDU के ठीक नहीं हैं, जबकि बिहार में एनडीए की सरकार है? इस वक्त हमारे साथ RJD के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और वरिष्ठ नेता Shivanand Tiwari हैं। कल आपने अरुणाचल प्रदेश की घटना पर कहा कि अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे, इसका मतलब क्या हुआ?
देखिए, मैंने आश्चर्यजनक ये है कि गठबंधन का जो आपका सहयोगी है उसके विधायक को जब आप तोड़ने लगते हैं तो इससे तो साफ स्पष्ट लगता है कि आप गठबंधन चलाना नहीं चाहते हैं। तो गठबंधन की सारी मर्यादाओं को तोड़ करके, या ये कहा जाए कि गठबंधन के अपने सहयोगी के साथ माने आपने विश्वासघात करके उसके विधायकों को तोड़ा, वह भी उस हालत में जबकि अरुणाचल के विधानसभा साठ सदस्यों वाली विधानसभा है, उसमें भारतीय जनता पार्टी के पास ऑलरेडी इकतालीस विधायक थे, मतलब उनको बहुत ही आरामदायक माने बहुमत हासिल था। उसके बावजूद आपने माने इनके सात विधायक थे, छह विधायकों को तोड़ लिया। तो इससे क्या संदेश निकलता है? इसका संदेश तो यही निकल रहा है ना भाई कि भाजपा ने नीतीश कुमार से अपना पुराना हिसाब किताब चुकाना शुरू कर दिया। एक समय था जब नीतीश कुमार ने दो हज़ार नौ में क्या नाम है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की जो बैठक हो रही थी, उस बैठक के तमाम सदस्यों का, जिसमें नरेंद्र मोदी भी थे, इन्होंने भोज का न्योता देकर कैंसिल कर दिया।
2009-10 की बातें आप कर रहे हैं।
दो हज़ार नौ की बात कर रहे हैं, जिसमें भोज का न्योता देकर के इन्होंने भोज कैंसिल कर दिया था। और किसके चलते? नरेंद्र मोदी के चलते। बाकी किसी से उनको परहेज नहीं था, नरेंद्र मोदी से उनको परहेज था। तो नरेंद्र मोदी को तो याद होगा कि भाई हमारे चलते हमारे पार्टी के तमाम नेताओं को इन्होंने अपमानित किया है। तो उस समय नीतीश कुमार की ज़रूरत थी। नीतीश कुमार को माने भीतर का जो का जो फीलिंग है अपना, उसको दबाते हुए नरेंद्र मोदी अभी तक आए उनके साथ। अब अभी जो विधानसभा का चुनाव हुआ उसमें माने चिराग पासवान एनडीए के वो भी घटक हैं और उन्होंने नीतीश कुमार के उम्मीदवारों को हराने का जो अभियान चलाया उस पर किसी ने कुछ नहीं कहा। नरेंद्र मोदी ने या अमित शाह ने एक बार भी चिराग पासवान को फटकार नहीं लगाई। और नतीजा क्या हुआ यह भी सबको मालूम है।
आप क्या कहना चाह रहे हैं कि साफ तौर पे मिली भगत थी?
ये बिल्कुल जो भारतीय जनता पार्टी की जो साजिश थी उसका पर्दा ये अरुणाचल प्रदेश की घटना से उठ रहा है कि आपको एकदम औकात में ले आने के बाद अब आपको जलील करना शुरू किया है। अब नीतीश कुमार जो है एक सिर्फ यही एक घटना नहीं है। आप इसी समय देखिएगा कि परसों जो है नीतीश सरकार के जो उप मुख्यमंत्री हैं दोनों एक साथ वो लोग गए प्रधानमंत्री से मिलने के लिए। वहाँ से आकर के रेणु जो हैं एक उप मुख्यमंत्री, उन्होंने मीडिया को बताया कि नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि बिहार के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी पर भरोसा करके हमको वोट बहुमत दिया है, तो इसका ध्यान में रखना है। तो इस उन्होंने सेहरा नीतीश कुमार का को नहीं दिया, नाम भी नहीं लिया, कहा कि भारतीय जनता पार्टी पर भरोसा किया।
नहीं तो आप तो बहुत पहले नीतीश कुमार के साथ रहे भी हैं, तो क्या आप जब देख रहे हैं इन परिस्थितियों को तो ऐसा लगता है कि नीतीश कुमार के चेहरे पर चिंता की लकीर अब झलकने लगी है?
देखिए, इस सवाल का जवाब देने के पहले एक बात और हम अब पहले जो कह रहे थे उसमें पूरा कर देना चाहते हैं कि परसों के अखबार में खबर छपी थी कि जो हिंदू जागरण मंच है वहाँ की सभा में राष्ट्रीय स्वयं संघ के एक पदाधिकारी ने कहा कि उत्तर प्रदेश के तर्ज पर बिहार में भी लव जिहाद का कानून बनना चाहिए। अब इस तरह की आवाज़ जो है तेज होने जा रही है। जानते हैं सब के सब भारतीय जनता पार्टी के लोग, नरेंद्र मोदी या अमित शाह, कि नीतीश कुमार की मानसिकता क्या है। तो ये मान के हम चल रहे हैं कि नीतीश कुमार से पुराना हिसाब किताब इन लोगों ने चुकाना शुरू कर दिया है। अब नीतीश कुमार क्या करते हैं, अब ये देखने की बात है।
हमने अभी वही पूछा कि क्या चिंता की लकीरें दिख रही हैं लीलार पर?
अब चिंता की लकीर तो आप लोग ना देखिएगा, हम लोग तो दूर हैं, आप लोग जो है उनके आमने सामने रूबरू होकर के बातचीत करते हैं तो चिंता की लकीर कितनी गहरी है, कितनी हल्की है, इसका अंदाज आप लगा सकते हैं। लेकिन हम जो, हमको जो दिखाई दे रहा है, नीतीश कुमार के सामने भारी धर्म संकट है। अब 15-16 वर्षों से नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं और एक खास तरह के जीवन शैली का की आदत हो गई है। आप जो है एकदम लाम काफ के साथ सड़क पर निकलते हैं, पूरा बिहार का की पुलिस जहाँ भी आप जाते हैं सड़क पर खड़ी है। तो इसका जो एक भीतर से जो सुख है, हालांकि नकली सुख है, लेकिन उसका जो सुख है, सत्ता का जो भोग का जो आदत जो बन जाती है, उसके बाद सत जोखिम उठा करके सत्ता त्यागना जो है बड़ा कठिन होता है। अब नीतीश कुमार जो है इसी तरह से अपमानित होकर के, जलील होकर के कुर्सी पर चिपके रहेंगे या कोई कदम उठाएंगे। तो हमने ये कहा कि अगर इस तरह का कोई कदम वो उठाते हैं तो हम इनका स्वागत करेंगे।
इस तरह कदम मतलब आप साफ करना चाह रहे हैं कि अगर आपके तरफ रुख करते हैं एक बार फिर से, तो क्या पुरानी गलती जो 2017 में उन्होंने गलती किया, क्या आप उसे माफ़ करेंगे?
देखिए ना, ये सब तो पहले की कहने की ना बात है। नीतीश कुमार पर ना सब कुछ निर्भर करता है। नीतीश कुमार क्या कदम उठाते हैं। अगर नीतीश कुमार कोई कदम उठाते हैं तो हम क्या भाजपा के साथ जा कर के नीतीश कुमार को के छाती पर चढ़ेंगे? अब बोले, ये जो हम लोगों की जो राजनीति है वो राजनीति क्या कहती है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हम संघर्ष कर रहे हैं। नीतीश कुमार ने हाथ मिला लिया, एक समय नीतीश कुमार ने भी संघर्ष में किया, फिर हम लोग साथ आए, हम लोगों ने मिलजुल करके भारतीय जनता पार्टी को परास्त किया। अब किन्हीं कारणों से, हम नहीं जानते हैं कि वो कारण क्या थे, नीतीश कुमार हम उस गठबंधन को, हमारे गठबंधन को छोड़ करके फिर वहाँ चले गए। तो हम तो जहाँ हैं भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध खड़े हैं, मजबूती के साथ खड़े हैं, बावजूद इसके कि जितनी भी परेशानी झेलनी पड़ रही हो, झेलने के बावजूद। अब नीतीश कुमार को तय करना है, नीतीश कुमार को तय करना है कि जहाँ हैं वहाँ घुट घुट करके कुर्सी पर बैठे रहेंगे, अपमान सह सह के कुर्सी पर बैठे रहेंगे, या आवाज़ निकालेंगे। पहले तो उनको इसका प्रोटेस्ट करना चाहिए और सार्वजनिक रूप से माने नरेंद्र मोदी से, अमित शाह से पूछना चाहिए कि भाई इसका क्या अर्थ है, आप बताइए। ये गठबंधन जो का जो धर्म होता है उस धर्म को आप लोग तार तार कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है, आप बताइए। आप हमारे साथ काम करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं, ये तो नीतीश जी को ना बोलना चाहिए। तो कम से कम ये आवाज़ तो उनके मुंह से निकलनी चाहिए, उसी की प्रतीक्षा हम लोग कर रहे हैं।
देखिए, RJD साफ साफ कह रही है कि इस महाभारत में, इस लड़ाई में नीतीश कुमार यदि साथ आते हैं तो स्वागत करेंगे हम, क्योंकि BJP को पहले भी हमने पछाड़ा था, आगे भी पछाड़ेंगे। और नीतीश कुमार को इस वक्त आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। क्या वो प्रश्न पूछेंगे, इस पर सस्पेंस बरकरार है, संशय बरकरार है। बहरहाल आप लाइव साथ बने रहें। Shivanand Tiwari जो कि RJD के वरिष्ठ नेता, उन्होंने साफ साफ कहा है कि अगर आते हैं साथ तो स्वागत करेंगे। पहले क्या हुआ उन बातों को भुलाएगी क्या RJD. हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। इसके अलावा ट्विटर हैंडल पर Live Cities को फॉलो करें। धन्यवाद।